हेलो गाइज आएम सैम खान एक ने टूटोरियल के साथ एक बार फिर हाजिर हुआ आपके खित्मत में उमीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आएगी आज हम सिखेंगे कि फोडिशॉप में हम किस तरीके से करेंगे हम तरीकों कुड़ चेकर कर सेपहते हैँ हमने सबस्ते पहले कि मिर्ट पास पैंसील के मेज है मैं इसे एक नहीं फास मैंने इसेinating खैले क encode आजो तो बत किते हैं Photoshop जो पुराने Photoshop थे उसके इंदर हम यूज़ करते आएं लेकिन आज हम सीखेंगे Quick Selection Tool को किस तरी की से यूज़ करेंगे तो सबसे पहले पर ये इस लेक किया उसके बाद Image Open करने के बाद अब मैं क्या करूँगा कि ड्रैक सिर्फ मैं यहाँ पर अपना Drag करूँगा Click दबा के रखूँगा अपने Mouse का और इसको Drag करता जाओँगा तो यह Auto Select करता जाएगा सारी जो एरिया मुझे Required है वो एरिया Select करता जाएगा इसके बाद यह देखें मैं Select कर रहा हूँ सिर्फ ड्रैक कर रहा हूँ ना मैंने Plus, Minus, Control, Alter कुछ भी कोई की प्रैस नहीं की वी Just I am dragging this और यह Auto Select होता जा रहा है यह हम इसकी यहाँपर हमने Select किया Select यह हमारे पास हो गया है उसके बाद हम इसको Mask कर लेंगे Mask करने के बाद देखेंगे हमारे पास क्या Result है तो यह Mask के यह Legers के पैनल ले है यह Mask को हमारे पास यह option है इस पर मैं एक बार क्लिक करूँगा यह देखें यह हमारे पास mask हो गया है अब हम इसके नीचे इस pencil tool के जो हमारे पास pencil है इसके नीचे हम एक नई layer बनाते है ने new layer create की मैंने background के नाम से background यह background layer को मैं इसके नीचे ले गया डाउन करने के बाद मैं इस पर एक अच्छा सा background लगा देता हूँ जो भी आपको पसंद हो आप उस तरीके से background मैंने light के लो background अल्टर बैक स्पेस करूँगा मैं यह control बैक स्पेस करेंगे तो हमारे पास यह create हो जाएगा background का color हमारे पास फिल हो गया उसके बाद अब मैं यह देख रहा हूँ कि यहाँ पर पैंसिल के एजिस पे यह यहाँ पर डार्क कुटनेस भी आ रही है और सही से cutting जैसी requirement होती है हम इस पर कहीं इस हालत में हम कहीं यूज नहीं कर सकते हैं तो अब हम यह करेंगे कि इसको किस तरीके से sharp कर सकते हैं और द एक प्लैक लिए आपको यहाँ पर नज़े आरा है तो ब्लैक एरिया के मकसद है हुआ हम यह हम ब्लैक एरिया को हमारा की इस अब हम उन्हें इस mask के अंदर छुपा दिया है और जितना white area के अंदर नजर आ रहा है वह white area हमें सर्फ show करवाने है तो वही show होगा सिर्फ हमारे पास अब हम इसको sharp करने के लिए क्या करेंगे के इस mask tool पे double click करेंगे जब मैं इस पर double click करता हूँ तो एक panel मेरे पास properties का खुल गया है यहाँ पर तो यहां से जाके हम इसको सबसे पहले इस view के हम सबसे पहले decide करेंगे कि हमें view कौन सा view चाहिए हमारे को तो यह बहुत सारे views जो आपको असानी हो वो करें मैं फिलहाल on layer यह वाले view को इस view को select कर लेता हूँ इस view के बाद देखेंगे कि हम इसको किस तरीके से हम इसको sharp कर सकते हैं तो सबसे पहले मैंने इसको smooth के option के अंतर में गया हमें और smooth को मैंने यह देखें यह यहां पर cutness है जो मैं इसका smooth बढ़ाऊंगा यह देखें यह sharp होना शुरू हो गया है सीधा हो गया है यहां से और सीधा होने कि सीधा तो हो गया है लेकिन इसके अंदर से यह black एज जो उपर वाली साइट पर यह black इसके जो आ रही हो blackness यह खतम नहीं हो इसको हम फिलहाल feather करेंगे थोड़ा सा सबसे पहले feather किया मैंने इसको देखें यहां से यह खराब हो रहा और ज्यादा मगर इसके हमें कोई वो नहीं है इन्शाला यह भी set हो जाएगा feather को थोड़ा सा increase किया मैंने यहां से 2.3 या 2.4 जैसे भी जो हमें जहां पर आपने image के साफ़ से suitable जहां पर लगेगा उसके बाद हम करेंगे contrast को जब हम यहां से increase करेंगे तो यह देखें यह feather इसका खतम होता चला गया यह यहां पर आप यह देखें आप यहां पर इस तरफ तो यह जब feather हमारे पास increase है यहां पर 2.3 पर और इसके बाद जब मैं इसको contrast को increase किया तो यहां पर यह खतम होना शाफनेश बढ़ती है, शमूद के लिए, स्मूद के लिए, स्मूद के लिए उसको फैदर के बाद, कंट्रास इसका इंक्रीज करेंगे, जब कंट्रास इंक्रीजfish हए, मास्कीं के अंदर, जब हम इसको increase करेंगे या decrease करेंगे तो देखें कि यह हमारा जैसे अगर increase करता हूँ तो देखें भार के area को यह और ज्यादा यह बार के area को जितना भी outside ता पैंसिल का वो इसको show ना शुरू हो गया लेकिन जब हम इसको minus में लेके जाएंगे तो यह देखें वो black area भी हमारे पास खतम हो गया यह देखें यह देखें जितना black area और जितना extra area आरा था हमारे पास जो हम use नहीं कर सकते थे यह देखें उस थरीके से हमारे पास यह clear हो गया है यह हमारे minus में यह हो गया minus जब हमने किया तो यह हमारे पास clear हो गया अब हम इसको press okay करते हैं और इसका वो दे 12 से CTRL Z करूँगा तो यह चीज हमारे पास गाइब हो गई और हमारी पेंसिल कहीं भी हम यूज कर सकते हैं कोई भी प्रोड़क्त हो पैंसिल हो या एक्सवाज एट कोई भी चीज हो हम उसे यूज कर सकते हैं अब मैं यह देख रहा हूं कि यहां पर हलका सा इसका कर्व आ रहा है फैंसिल का तो इसको किस तरीके से खादम करेंगे हम तो मैं सबसे पहले एक brush लिया, brush लेने के बाद मैं इसको hard brush लूँगा, hard rounded लेने के बाद मैं इसका size चोटा कर दूँगा, size चोटा जब मैंने किया तो मैं, और दूसरा यहाँ पर brush, उसके बाद फिर मैं mask layer select करूँगा, यह वाली layer को select नहीं करना है, mask layer को select करना है, और इस पर मैं यहां से मैंने इसकी opacity 100% करी और hardness मैंने इसकी 100% कर दी hardness 100% करने के बाद जब मैं इसको यहां से मिटाऊँगा तो यह देखे सीधा होता जा रहा है यह बिल्कुल सीधी होगी स्ट्रेट करने के लिए मैं क्या करूँगा कि यहां पर जब मैं इसके लिए ज़रूरी है के मेरे यहां पर foreground के अंदर हमारा black color हो और white color background में हो तब ही हमारा यह mask tool clear करेगा अगर हमारा bilfard अगर हम इसे background को black कर देदे हैं foreground को white कर देदे हैं और अगर मैं इस पर करूँगा तो देखें बाहर की अरिये को ये शो कराना शुरू कर दिया है हम अंडू करेंगे दुबारा से वापस इस पो उसी हालत में लाए और हमें इस बात का खास ख्यार लगना है कि यहां पर हमारा background के अंदर white color हो और foreground में black color हो यह हमारी selection तैयार हो गई है यह हमारी pencil कहीं पर भी हम यूज कर सकते हैं अभी उसका shadow की तरीके से बनाएंगे तो मैंने control प्रेस करने के बाद इस masking tool पर click किया तो हमारी selection बन गई इसके बाद मैं एक नई layer लूँगा इसके अंदर इसका नाम रखूँगा shadow shadow के नाम से मैं इसकी layer बनाई और इसको मैं pencil के नीचे की तरफ ले आँगा और pencil के नीचे लाने के बाद मैं इस पर control या alt or back space करूँगा control back space यहां पर मैं dark color ले लूँगा gray color मैंने select किया ताके मैं इस पर gray color के shadow बना सकूँ यह देखें आप यहां पर यहां आपको gray shadow नजर आएगा control T किया मैंने इसको और इसका shadow जमीन पर गिरा दिया यह देखें जब मैं इस पर जमीन पर मैंने इसके shadow गिरा दिया तो hit the okay button and इसके बाद हम इसको multiply कर देंगे सबसे पहले ताकि इसमें real shadow feel हो और इसका सबसे पहले हमने इसके बाद हम इसके opacity कम करेंगे जितनी हमें requirement है इसका real अभी भी real shadow नहीं बन रहा है इसलिए हम इसको थोड़ा सा blur करेंगे blur करने के लिए हमें क्या करना है कि filter में जाएंगे filter में जाने के बाद blur blur में जाने के बाद Gaussian blur Gaussian blur के लिए जादा हो गया हमें इसको कम करना थोड़ा सा थोड़ा सा बढ़ा देंगे increase कर देंगे थाकि बस हलका सा shadow नजर आए यह हमने 1.8 किया look like better अगर अभी भी वह रेल फील नहीं आ रही है इसके अदर रेल फील मजीद लाने के लिए मैं इस shadow के लिए पर ही क्लिक करा मैंने filter में गया filter में जाने के बाद blur gallery इसके बाद रिस blur के अंदर में गया और यहां पर मैं इस center point को इसकी edge के लागे रख दूँगा जब में रख दिया उसके बाद देखें यह इसका outer area किस तरीकी से blur हो रहा है और यह क्योंके जितनी चीज़ real feel करने के लिए मुझे इसको और करीब करना है ताकि यह हमारा real feel हो बिल्कुल हमारी जो चीज़ हमारी near है वो चीज़ थोड़ी सी hard होगी जूती दूर जाती जाएगी वो चीज़ हमारी soft shadow बनेगा इसकी हमारे मेरे में okay है look like better and hit the okay button यह हमारे पास काफी better हो गया लेकिन हमारे यहां पर क्योंके यहां पर अभी भी hard shadow आ रहा है इसलिए मैं इसको भी mask button पर click किया मैंने इस पर और again एक बार फिर मैंने brush लिया अब मैं इसकी opacity थोड़ी सी कम कर देता हूँ 50% कर देता हूँ और इसके बाद मैं यहां से इसको shadow को मिठाना शुरू करूँगा ताके हलका से shadow आ जाए बस this is look better तो यह हमारी pencil तेयार है और इसके shadow भी तेयार है उमीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आएगी अभी तक आपने अगर मेरे चनल सब्स्राइब नहीं किया है तो मेरे चनल को सब्स्राइब कर लें और अगर आपको इसकी PhD चाह है कि आपको क्या problem है और अगर मेरे वीडियो पसंद आई हो तो kindly like comment and share करें और चैनल को subscribe करने ना बोलें thank you very much